आप देख रहे हैं पुलिस वाला वैब नियूज और मैं हूँ आपके साथ हर्शता मश्रा अकल भारती पूर्वसानिक सेवा परिशत जला रीवा के अंतरगर्द बरा कठार रिकाई के तत्वाधान में कठार स्कूल की प्रांगण में भारत पाक 1971 के युद्ध में बारते सानिकों द्वारा अदम्य साहस और शौर्य पराकरम दिखाते हुए पाक सेना को मांतर 13 दिनों में परस्त कर 93,000 सानिकों को बंदी बनाया जो एक एतिहासक विजय थी उसी के उपलक्ष में विजय दिवसमारों का योजन किया गया आज की कारिकरम के मुक्यती थी कमोडोर अमर सिंग जी के विशिश्ट अतिती विंग कमांडर योबी सिंग जी पूर्वजला सानिक कल्यान अधिकारी रहे थे कारिक्रम के अध्यक्षता राश्ट्रे सचव सारजेटर हमेश पाणेने की मुक्यतिती अपने उद्बोधन में कहा कि भारत की सेना के पराक्रम के सामने कोई देश की सेना ठहर नहीं सकती हमारे सैनिक हमेशा मातर भूमी की रक्षा में हमेशा विशम परस्ततियों में भी डटे रहते हैं और अपना सरवोच बलेदान देने में भी पीछे नहीं हटते हैं विशिश्ट रतीती ने योबी सिंग ने कहा कि आज हम सभी सुरक्षत अपने घरों में हैं और वो हमारी सेना की बदौलत है। बलेदानी वीर सपूत किसी धर्म जाती और परिवार का नहीं होता। पुराश्ट के धरोहर है उनके परिवार का ख्याल रखना हम सभी देशवासियों का तर्तव्य है। परिशट के मेडिया प्रभारी दिवाकर दिवेदी ने बताया के कारिकरम में जले के बलेदानियों के निम्नवीर, नारियों और मातापिता को सम्मानित किया गया। बच्चियों द्वारा वंदे मातरम और स्भागत और देश भक्ति कीतों से वंद्रमोग दिखर दिया, उनने भी मोमेंटों देकर सम्मानित किया गया। उनने सो बासट और उननिस्तो पैसट और उननिस्तो खत्तर के युद्ध में भाग लेने वाले बज़र्गों पूर्व सानिकों और उनके परिजनों का भी सम्मान किया गया। कहां करें, कैसे करें। फिर भी उन्होंने कहते हैं कि सैनिक कभी हार मानता नहीं है। उसने दरवाजा उस समय के महावहिम तक्कालिन राश्पत्जी के पास करें। और राश्पत्ती का नाम लेते हुए मुझे गर्ब होता है कि उस समय के महावई तत्काली राश्पती संकर द्यास आज आपका जो प्रोग्राम था ये किस संबन्ध में था आपका ये अकिल भारती पूर्शनिक सेवा परिशब जिला रीवा इकाई और हमारी सब इकाई बरा कठार जिसके तत्वाधान में इंक्यामना उनई भारत पाकिस्तान उनई सो एकहत्तर युद्धा एतिहासिक विजय दिवस के रूप में इसको हम सब मना रहे हैं और आज इस कठार स्कूल के प्रांगण में हम सब लोगे कत्रित हैं और उसी तारताम में ये कारकम रखा गया और ये बिजय दिवस एक इतिहासिक विजय दिवस है हमारी जो सेना है आदम साहस और प्राकरम दिखाते हुए दुस्मन देश के 93 संजिकों को बंदी बनाया और उनको बंदी बना करके अपने भारत में लाई और एक दूसरे देश का जन्म हो जो आज बंगला देश के रुप में जाना जाता है उस से पहले सामरिक दिश्चकोंट से हमारे पूर्मी पाकिस्तान और पश्च्मी पाकिस्तान हुआ करता था दो देश के बीच में हमारा देश फस्ता था जिसके हमेशा कटनाया होती थी तो उस समय हमारे तातकालिंग जो हमारी परानमंत्रियों सेना के जो जर्नल इन के लिए उनको नमन करने के लिए ये बीजय दिवस मनाते चले आ रहे हर वर्स और इस बीजय दिवस पे अपने रीवा जिले के तीन बीर सपूतों ने अपना बलिदान दिया और अन्य जो जुद्ध हैं उनके बीर बलिदानियों का भी हम लोग आज सम्मान किया जो हमारे रीवा जीले के जिये उन में से सभी का सम्मान करना हम लोगों का अखिल भारती पूर सहरी सेवा परिशत का नैतिक जिम्मेधारी बनती है और उसी कार्टब में आज हम उनको पुश्व अर्पित करके उनको नमन क साजेट्ट रमेश पांडे अकिलवार्पी पूर्साइडी सेवा परिशत का राश्टी सच्चुकर्ण